Hello and welcome you all to Lers crack it with Abhishek Gupta. तो गाइस वीडियो को पूरा देखिए, एंड तक वीडियो को देखिएगा, इसमें सब चीज़ें बताई गई हैं, बहुत अच्छे से आपको समझाया गया है, तो आप इसको पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। जो भी आपको डाउट आता है, कोई इसमें अगर सजेशन है, फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यूट्यूब पे। और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करिए। free telegram channel है, उसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। सारे अपडेट्स वहीं पे आते हैं, सब चीज़ें वहीं पे मिलती हैं, तो उसको ज्वाइन करना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी डाउट है, कोई भी फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Let's crack it का ये चैनल जो यूट्यूब पे है उसको जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिएगा और यहाँ से सब्सक्रिप्शन के बाद ऑल का बटन भी दबा दीजिएगा, जिससे कि सभी नोटिफिकेशंस आपको रेगुलर बेसिस पे मिलते रहें। ये वाला जो टेलीग्राम चैनल है इसको ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। ये टेलीग्राम चैनल आपको सर्च करने में मिल जाएगा। जैसे आप ये लिखेंगे let's crack it Abhishek Gupta बिना किसी स्पेस के, तो ये चैनल आ जाएगा और इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, तो स्वागत है आपका let's crack it Abhishek Gupta के यूट्यूब चैनल पर, और हम पढ़ने जा रहे हैं second of NOVEMBER current affairs. बहुत ही महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS है गाइस। वैकेंसीज निकल चुकी हैं। अगर आप देखेंगे तो Uttarakhand के अंदर कनिष्ठ सहायक की वैकेंसी भी अब निकल चुकी है। तो ज़रूर से ज़रूर इन सब वीडियोस को कवर करते रहिएगा, क्योंकि सारी चीज़ें एग्जाम में पूछी जाएंगी। CURRENT AFFAIRS का सात नंबर का पोर्शन लिखा हुआ है, तो बहुत महत्वपूर्ण सात नंबर हैं वो। अगर आपने ये डेली वीडियोस देख ली तो वो सात नंबर आपके पक्के हैं। तो इसलिए इन वीडियोस को जरूर से ज़रूर देखते रहिए, जिससे कि सारे CURRENT AFFAIRS आपके कवर हो जाएं। तो Uttarakhand की आप कोई सी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, UPPSC की तैयारी कर रहे हो, UPSC की तैयारी कर रहे हो, किसी भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो बताना चाहूँगा इसकी FRO Mains की Test Series चल रही है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। ग्रुप सी के एग्जाम के लिए Test Series चल रही है, उसको ज्वाइन करा जा सकता है। आर ओ आर ओ सचिवालय का फुल प्रिपरेशन बैच चल रहा है, साथ ही साथ कनिष्ठ सहायक का भी फुल प्रिपरेशन बैच लॉन्च हो चुका है आज से एक दिसंबर से। तो फुल प्रिपरेशन बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं कनिष्ठ सहायक का भी। CURRENT AFFAIRS की पीडीएफ आपको रेगुलर बेसिस पर मिलती रहेंगी और डेली एमसीक्यू की प्रैक्टिस भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इन सभी कोर्सेज को एनरोल करने के लिए seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जी एस टू से न्यूज़ आ रही है ग्लोबल हंगर इंडेक्स पे। तो जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है उसमें भारत की रैंकिंग एक सौ सात आई है। तो यहाँ पे हम देखें तो भारत का स्कोर रहा है twenty nine point one दो हज़ार बाईस में, और सीरियस कैटेगरी के अंदर हैं हम, और रैंक है हमारी एक सौ सात out of the one twenty one countries. तो एक सौ इक्कीस देशों में से एक सौ सातवें नंबर पे हम हैं। रवांडा और इथियोपिया से भी हमारी रैंकिंग नीचे आई है। अब ये नहीं समझ में आ रहा कि ये जो लोग हैं जो ये इंडेक्स बनाते हैं ये किस बेसिस पे काम कर रहे हैं। तो रवांडा की रैंकिंग एक सौ दो है और भारत की रैंकिंग एक सौ सात है। आप यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ आठ जाम्बिया है, एक सौ नौ अफगानिस्तान है और एक सौ दो तिमोर लेस्टे है। तो इंडिया की रैंक है एक सौ सात out of एक सौ इक्कीस country on the global hunger index. और अगर हम देखें तो साउथ एशिया के जितने भी देश हैं, अफगानिस्तान को छोड़ के बाकी सबसे हमने ख़राब प्रदर्शन किया है, ये ग्लोबल हंगर इंडेक्स का कहना है। अब ये समझ में नहीं आ रहा है कि आप खुद इमेजिन करिए कि जहाँ पर नब्बे करोड़ लोगों को एन एफ एस ए एक्ट के तहत, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत फ्री में खाना दिया जा रहा हो, इतनी सब चीज़ें की जा रही हो, वहाँ पे ऐसे कैसे पॉसिबल है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में हम इतना पीछे रहेंगे।
ग्लोबल हंगर इंडेक्स एक टूल है जो कॉम्प्रिहेंसिवली समग्र रूप में मेजर करता है और ट्रैक करता है भूख को, कहाँ पे, वैश्विक लेवल पे, क्षेत्रीय लेवल पे और राष्ट्रीय लेवल पे। तो G H I scores are based on the values of four component indicators. तो चार इंडिकेटर्स हैं जिसके बेसिस पे ग्लोबल हंगर इंडेक्स देखा जाता है। क्या क्या चीज़ें हैं? एक तो अंडर नरिशमेंट, यानी कि बच्चों के अंदर कितना नरिशमेंट की कमी है, यानी कितना पोषक तत्वों की उनको कमी है। चाइल्ड स्टंटिंग, बच्चे की हाइट छोटी रह गई है उसकी उम्र के हिसाब से, तो वो चाइल्ड स्टंटिंग है। फिर चाइल्ड वेस्टिंग, कि जितनी उसका वेट होना चाहिए था यानी कि उसका उतना वेट नहीं है, यानी कि वो वेस्ट हो गया है। और चाइल्ड मोर्टेलिटी, यानी कितने बच्चे ऐसे हैं जो भूख से या और दूसरी बीमारियों की वजह से मर रहे हैं। तो कंट्रीज़ को पांच कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है भूख के बेसिस पे, हंगर के बेसिस पे। क्या क्या है? लो, मॉडरेट, सीरियस, अलार्मिंग और एक्सट्रीमली अलार्मिंग। फिर आता है based on the values of four indicators, एक जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स का स्कोर है वो सौ पॉइंट के स्केल पे कैलकुलेट होता है, reflecting the severity of hunger. अगर ज़ीरो है तो इसका मतलब बेस्ट स्कोर है, यानी कि वहाँ पे कोई भी भूख नहीं है। हंड्रेड का मतलब है वर्स्ट। भारत का स्कोर आया है ट्वेंटी नाइन पॉइंट वन और इसलिए वो सीरियस कैटेगरी में है। इंडिया की रैंकिंग श्रीलंका से भी नीचे है, श्रीलंका की रैंकिंग सिक्सटी फोर है, नेपाल की रैंक एट्टी वन है, बांग्लादेश एट्टी फोर, पाकिस्तान की रैंकिंग नाइन्टी नाइन है, अफगानिस्तान एकमात्र ऐसा देश है जो एक सौ नौ रैंक पे है जो भारत से नीचे है, यानी कि भारत एक सौ सात पे है और भारत लगभग लगभग जितने भी साउथ एशिया के देश है सबसे पीछे है। चाइना जो है वो एक से लेकर सत्रह के बीच में आता है, having a score of less than five, पाँच से कम स्कोर है उसका। जैसे भारत का स्कोर ट्वेंटी नाइन पॉइंट वन है, चाइना का स्कोर सिर्फ पाँच से भी कम है, यानी कि चाइना की रैंकिंग जो है वो बहुत ही अच्छी है। इंडिया का जो चाइल्ड वेस्टिंग रेट है, वेस्टिंग का मतलब क्या होता है? लो वेट फॉर हाइट, यानी कि जितनी आपकी हाइट है उसके हिसाब से आपका वजन नहीं है, यानी कि बच्चा बहुत पतला दुबला है, हड्डियाँ उसकी दिख रही हैं अंदर की, वो इतना कमज़ोर हो रखा है, उसको हम कहेंगे चाइल्ड वेस्टिंग है। तो चाइल्ड वेट वेस्टिंग का रेट जो है भारत में उन्नीस पॉइंट तीन प्रतिशत है। उनका कहना यह है कि ये वर्स हो गया है, दो हज़ार चौदह में पंद्रह परसेंट हुआ करता था, दो हज़ार चौदह से दो हज़ार उन्नीस में उन्नीस परसेंट हो गया, यानी कि बढ़ गया है। हालांकि कम होना चाहिए था, लेकिन इनका कहना यह है, इंडेक्स वालों का कहना यह है कि ये बढ़ गया है। और दो हज़ार में तो सत्रह परसेंट हुआ करता था। और ये किसी भी दुनिया के किसी भी देश के लिए भारत की जो स्टंटिंग रेट है किसी भी देश के लिए सबसे ज़्यादा है, ये इनका कहना है। प्रेवलेंस ऑफ अंडर नरिशमेंट, जो कि एक मेजर है कि कितने बच्चों को क्रॉनिक डेफिशिएंसी है, यानी कि जो नरिशमेंट है, न्यूट्रिएंट्स हैं, मिनरल्स हैं, वो उनको नहीं मिल पा रहे हैं। तो उसका भी कहना यह है कि दो हज़ार अठारह बीस में चौदह पॉइंट छः परसेंट हुआ करता था, जो बढ़कर अब सोलह पॉइंट तीन परसेंट हो गया है। तो इनका मतलब यह है कि टू ट्वेंटी फोर मिलियन यानी कि बाईस करोड़ लोग ऐसे हैं भारत में, बाईस करोड़ बच्चे ऐसे हैं भारत में जो अंडर नरिश्ड हैं। But India has shown improvement in child stunting, लेकिन भारत का स्कोर जो चाइल्ड स्टंटिंग में है वो इम्प्रूव हुआ है और हमने थर्टी एट परसेंट से डिक्लाइन करके थर्टी फाइव परसेंट पर आ गए हैं दो हज़ार बाईस में। और चाइल्ड मोर्टेलिटी भी, यानी कि जो बच्चे मर जाते थे नरिशमेंट की कमी की वजह से, बीमारियों की वजह से, उसमें भी कमी देखी गई है। पहले फोर पॉइंट सिक्स बच्चा मरता था, अब थ्री पॉइंट थ्री परसेंट हो गया है।
इंडिया ने ये भी शो किया है कि एक स्लाइट वर्सनिंग हुई है उसके जीएचआई स्कोर में, पहले 28.2 पर था 2014 में, अब ये बढ़कर 29.1 हो गया है। यानी कि GHI score, global hunger index का स्कोर जितना ज़ीरो के पास जाएगा उतना अच्छा है। लेकिन हम पहले 28 थे तो वो तो अच्छी बात थी, लेकिन और कम हमें ज़ीरो की तरफ जाना था। लेकिन अभी हमने क्या किया है 2022 में अगर हम देखें तो थोड़ा सा बढ़कर 29.1 पे चले गए, तो ये अपने आप में थोड़ा गलत हो गया है। जीएचआई अपने आप में एक एनुअल रिपोर्ट है, यानी कि सालाना ये रिपोर्ट आती है। रैंकिंग जो है कंपेरेबल नहीं है, यानी कि अब हम चाहें कि भाई 2021 की क्या रैंक थी, 2020 की क्या रैंक थी, उसको हम कंपेयर नहीं कर सकते हैं। जीएचआई का स्कोर जो है 2022 का, वो सिर्फ 2000 साल वाला, 2007 वाला, 2014 वाले से कंपेयर किया जा सकता है, क्योंकि नंबर ऑफ कंट्रीज़ के ऊपर भी बात होती है कि कितने नंबर ऑफ कंट्रीज़ हैं, है ना, और कौन-कौन से देश हैं, कोई सा देश हट गया है क्या इस रैंकिंग से, कोई सा देश नया आ गया है क्या इस रैंकिंग में, इन सब चीज़ों पर डिपेंड करता है। तो आप ऐसा नहीं है, हम ये नहीं कह सकते कि 2021 में तो रैंक ये थी भारत की और 2022 में ये रैंक आ गई है, यानी कि 2022 की रैंकिंग ख़राब हो गई है। रैंकिंग तो ख़राब है ही ऑटोमेटिकली, लेकिन बात यह है कि हम कंपेयर नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है बर्किना फासो के जो कू लीडर हैं उनको प्रेसिडेंट बना दिया गया है। बर्किना फासो की राजधानी है वागाडुगू, और वागाडुगू बोला वागा जाता है लेकिन स्पेलिंग ओ से आती है, ओ यू जी एच ऐसे करके अजीब सी स्पेलिंग है, आप देख लीजिएगा। वागाडुगू करके इसकी स्पेलिंग आती, इस कंट्री की कैपिटल है बर्किना फासो की, और ये कंट्री है कहाँ पे, अफ्रीका का। तो अफ्रीका के सहारा में पड़ता है, सहारा रेगिस्तान के अंदर पड़ता है बर्किना फासो। तो वहाँ पे जो लीडर हैं जिन्होंने तख्ता पलट किया है उनको प्रेसिडेंट बना दिया गया है। तो कैप्टन इब्राहिम तरोरे जिन्होंने लेटेस्ट कू किया है बर्किना फासो में, उनको इंटरिम प्रेसिडेंट बना दिया गया है जुलाई 2024 तक। बीआईएस ने, यानी कि जो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड है, उसने मार्क किया है world standard day quality march के साथ। तो यानी कि जो बीआईएस है उसने ऑर्गेनाइज किया है क्वालिटी मार्च ऑन 15 अक्टूबर, जिससे कि हम वर्ल्ड स्टैंडर्ड डे को सेलिब्रेट कर सकें। तो वर्ल्ड स्टैंडर्ड डे किस दिन सेलिब्रेट होता है? 15 अक्टूबर को। फिर के विजय कुमार ने रिज़ाइन कर दिया है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के सिक्योरिटी एडवाइज़र की पोस्ट से। एक डेकोरेटेड पुलिस ऑफिसर थे के विजय कुमार, जो कि अपने आप में एक आईपीएस अधिकारी थे। उन्होंने क्रेडिट किया था एलिमिनेटिंग फॉरेस्ट ब्रिगेंड वीरप्पन। तो वीरप्पन को ख़त्म करने में इनकी अहम भूमिका थी और इन्होंने रिज़ाइन कर दिया है अभी। तो ये थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए कि कौन आ रहा है मिनिस्ट्रीज़ में और कौन जा रहा है। तमिलनाडु और यूपी में सबसे ज़्यादा अंडर ग्रेजुएट मेडिकल कॉलेजेस हो गए हैं पूरे देश भर में, ये कहा जा रहा है। न्यूज़ बहुत ही शानदार न्यूज़ है कि तमिलनाडु के अंदर, और जो कि बहुत ज़्यादा परेशान रहता है नीट को लेके, और यूपी के अंदर सबसे ज़्यादा आज के टाइम पे मेडिकल कॉलेजेस हैं। यूपी के अंदर होना स्वाभाविक भी है क्योंकि यूपी अपने आप में सबसे बड़ा राज्य भी है भारत का पॉपुलेशन वाइज। तो एवरेज एनुअल ग्रोथ जो है मेडिकल कॉलेज की भारत में अगर हम 2011 से 2021 तक देखें तो ये 5.9% रही है। पिछले पाँच दशकों में, 50 सालों में हाईएस्ट रही है। इतनी तेज़ी से कभी भी मेडिकल कॉलेजेस नहीं बढ़े भारत में जितनी तेज़ी से अब बढ़े हैं। अकॉर्डिंग टू डेटा अगर हम देखें तो तमिलनाडु और यूपी के अंदर हाईएस्ट शेयर है दोनों का, चाहे वो सरकारी मेडिकल कॉलेजेस हो चाहे वो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हो। इसके बाद कर्नाटका का नंबर आता है, इसके बाद फिर महाराष्ट्र का नंबर आता है। 2011-12 और 2021-22 के बीच में अगर हम देखें तो एमबीबीएस की सीट्स अगर हम देश के अंदर देखें तो 155% बढ़ गई हैं और प्राइवेट मेडिकल सीट्स जो है वो 97% बढ़ी है। यानी कि प्राइवेट कॉलेजेस की जो सीट्स हैं वो कम तेज़ी से बढ़ी हैं, जबकि जो सरकारी कॉलेजेस की फ़ीस है वो बहुत तेज़ी से बढ़ी है। डेटा ये भी शो करता है कि यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, जर्मनी अभी भी टॉप फाइव कंट्रीज़ हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा इंडियन ओरिजिन डॉक्टर्स हैं। तो यानी कि जो भारत में डॉक्टर्स इतने अच्छे एम्स से या कहीं कहीं से वो ट्रेन होते हैं, वो अपनी सर्विस कहाँ प्रोवाइड कर रहे हैं? वो अपनी सर्विस बाहर के देशों में प्रोवाइड कर रहे हैं, वो भी इसलिए क्योंकि वहाँ पे उनको रेमुनरेशन, उनको सैलरी, उनको फ़ीस अच्छी मिलती है। भारत में सरकार फ़ीस नहीं देती, यानी सैलरी नहीं देती डॉक्टर्स को उतनी जितनी कि वो डिज़र्व करते हैं। The number of medical seats at undergraduate level increased from 41,000 in 2011-12 to 91,000 in 2021-22, जो कि अपना में क्या है, 121% इंक्रीज हो गया है। मेडिकल सीट्स में इतनी तेज़ी से इंक्रीज हुआ है, जो कि अपना में एक बहुत अच्छी बात है। इससे क्या होगा कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो यूक्रेन जाया करते थे, रशिया जाया करते थे मेडिकल के लिए पढ़ने के लिए, उनको वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं होगी और वो भारत के अंदर ही, भारत के अंदर ही वो क्या कर सकते हैं, वो अपनी मेडिकल की पढ़ाई कर सकते हैं। यानी कि जो भारत का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व था उसके ऊपर भी फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि आप समझिए कि जो पहले हम पैसा बाहर देते थे, यूक्रेन में देते थे पैसा पढ़ने के लिए, रशिया में देते थे पढ़ने के लिए, अब हमारा पैसा वो भारत के अंदर रहेगा, वहाँ नहीं जाएगा। नेक्स्ट आता है लेक्चर्स ट्रांसक्रिएटेड, नेक्स्ट आता है lectures transcreated from English to five Indian languages, यानी कि लेक्चर्स को जो English में लेक्चर्स हैं उनको पांच भारतीय भाषाओं में कन्वर्ट किया जा रहा है। In India people speak many different languages, सबको पता है कि भारत में कई लोग, बहुत सारे लोग हैं और बहुत सारे लोग बहुत सारी भाषाएं बोलते हैं। येट अगर हम अभी भी देखें तो जो हायर एजुकेशन है, यानी कि जो कॉलेजेस की जो पढ़ाई होती है वो ज़्यादातर अभी भी English के अंदर होती है। It would be a grand feat if quality lectures available in English could be transcreated into various Indian languages. तो ये बहुत अच्छी चीज़ होगी कि जो लेक्चर्स अभी English में अवेलेबल हैं, जैसे कि आई आई टीज़ में जो लेक्चर्स होते हैं, आई आई एम्स में जो लेक्चर्स होते हैं, जो English में अवेलेबल होते हैं, उनको अगर हम क्या कन्वर्ट कर दें, उनको अगर हम हिंदी में या पांच भारतीय भाषाओं में कन्वर्ट कर दें, चाहे वो तमिल भी हो सकती है, तेलुगु भी हो सकती है, हिंदी, संस्कृत, कुछ भी हो सकती है। The idea first occurred to Professor Rajeev Sangal of triple I T Hyderabad. तो जो ट्रिपल I T Hyderabad है उनके जो प्रोफेसर थे राजीव संगल, तो उनके दिमाग में ये आइडिया आया है। Who in discussion with then principal scientific adviser to PM Professor Vijay Raghavan initiate the process. तो उन्होंने ये आइडिया शेयर किया, जो राष्ट्र, जो प्रधानमंत्री के प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर होते हैं to the prime minister Professor Vijay Raghavan, उनके साथ उन्होंने इस आइडिया को शेयर किया था। ये जो प्रोजेक्ट है इसका एम है to transcreate about forty thousand videos of lectures from the N P T E L और स्वयं प्रोग्राम्स। तो जो एन पी टी ई एल की वेबसाइट पे और स्वयं की प्रोग्राम्स की वेबसाइट पे जो चालीस हज़ार वीडियोज़ हैं उनको कन्वर्ट करने की बात की जा रही है इंटू फाइव इंडियन लैंग्वेजेस। पहले पाँच लैंग्वेजेस में कन्वर्ट करेंगे, फिर धीरे धीरे इसको बढ़ाकर तेरह लैंग्वेजेस में कन्वर्ट करेंगे। जो पायलट प्रोजेक्ट है spiralled out from triple I T Hyderabad, अब उसको कर रहे हैं काम ये आई I T Madras और आई I T Bombay के साथ। नेक्स्ट आता है जी एस टू से न्यूज़ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, सुप्रीम कोर्ट के जो कोलेजियम सिस्टम है उसके ऊपर। देखिए कोलेजियम सिस्टम हम निरंतर और हम देखें तो बार बार हम कवर करते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कोलेजियम सिस्टम, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का कोलेजियम सिस्टम न्यूज़ में है तो इससे अब आप स्वाभाविक है आगे आने वाले एग्जाम्स में कोलेजियम के ऊपर सवाल पूछा जा सकता है। तो collegium system one in which a group of senior most जो जजेस हैं make appointments to the higher judiciary. तो कोलेजियम सिस्टम के तहत क्या होता है कि जो सुप्रीम कोर्ट के जो सीनियर मोस्ट जजेस हैं या हाई कोर्ट के जो सीनियर मोस्ट जजेस हैं वो अपने यहाँ अपॉइंटमेंट करते हैं। और ये प्रैक्टिस करीब करीब तीन दशकों से चल रही है, क्योंकि नाइनटीन नाइन्टीज़ से ये शुरू हो गया था, नाइनटीन नाइन्टी थ्री में सेकंड जजेस केस हुआ तब से ये शुरू हो गया था और तब से ये चल रहा है। इसकी इंपॉर्टेंस लाई करती है इस फैक्ट में that its opinion has primacy in the matter of appointment की, यानी कि ये जो ओपिनियन देता है कोलेजियम जो ओपिनियन देता है इसी की प्राइमेसी रहती है, यानी कि इसकी बात मानी जाती है। Its legal basis is found in a series of three judgments. तो तीन जजमेंट आए थे जिनको जजेस केस कहा जाता है, फर्स्ट जजेस केस, सेकंड जजेस केस और थर्ड जजेस केस कहते हैं। तो ये तीन जजेस केस हुए जिनसे इसकी जो कोलेजियम सिस्टम की जो नींव है वो रखी गई। कॉन्स्टिट्यू अगर आपसे पूछा जाए कि क्या कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेंशन्ड है कोलेजियम सिस्टम, तो ऐसा नहीं है। कोलेजियम सिस्टम का मेंशनिंग कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है। इनको तीन केस हुए सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उनसे कोलेजियम सिस्टम का निर्माण हुआ। Concerning the higher judiciary, its manner of functioning has been laid down in the form of a memorandum of procedure. तो एक मेमोरेंडम ऑफ प्रोसीजर बनाया गया है और उसके तहत इसका काम किस तरह से होगा कोलेजियम सिस्टम का वो रखा गया है। कॉन्स्टिट्यूशन का कहना यह है कि a supreme court जज is appointed by the president in consultation with the C J I. तो कॉन्स्टिट्यूशन का ये कहना है कि सुप्रीम कोर्ट जज जो है वो प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाएगा सीजीआई के रिकमेंडेशन के बाद या सीजीआई की कंसल्टेशन के साथ। सो कॉन्स्टिट्यूशन सिर्फ इतना कहता है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन ने ये नहीं कहा कि आप इसके लिए कोलेजियम बनाओ, क्योंकि अब यहाँ पे बात यह आई कि सीजीआई की कंसल्टेशन कैसे रहेगी। सीजीआई तो अकेला आदमी है, क्या अकेले पर्सन की राय पे हम किसी पर्सन को जज अपॉइंट करें प्रेसिडेंट के द्वारा? तो यहाँ पे अब खाली सीजीआई ना हो के सीनियर मोस्ट फाइव जजेस है, सीजीआई रहेगा साथ में चार जजेस और रहेंगे, तो वो चार जजेस प्लस एक सीजीआई, ये पाँचों लोग मिलके कोलेजियम बनाएँगे और जो कोलेजियम बनेगा उनकी सर्वसम्मति से ये होगा कि किस पर्सन को जज अपॉइंट करना है, किस जज का ट्रांसफ़र करना है। इन द फर्स्ट जजेस केस कोर्ट ने ये कहा कि that the consultation with the CJI should be full and effective. तो सीजीआई से ही सिर्फ बात करना फुल रहेगा और इफेक्टिव रहेगा पहले जजेस केस में, तो ये आया। फिर सेकंड जजेस केस हुआ 1993 में, इससे कोलेजियम सिस्टम की स्थापना हुई, कोलेजियम सिस्टम यहीं से इंट्रोड्यूस हुआ। इसने रूल किया कि CJI would have to consult a collegium of his two senior most जजेस। 1993 में एक तो सीजीआई है, साथ में दो जजेस और हैं, यानी कि तीन जजों की एक कोलेजियम सिस्टम बना दिया गया 1993 के जजमेंट से, और कह दिया गया कि खाली सीजीआई नहीं, साथ में दो जजेस और होने चाहिए और उनकी भी कंसल्टेशन ज़रूरी है, जिससे कि प्रेसिडेंट को हम कह सकें कि इस पर्सन को जज अपॉइंट कर दीजिए आप सुप्रीम कोर्ट में या हाई कोर्ट में। फिर थर्ड जजेस केस हुआ 1998 में, फिर यहाँ पर कोलेजियम को एक्सपेंड करके CJI plus four senior most जजेस कर दिया गया, यानी कि अब पाँच जजेस होते हैं कोलेजियम सिस्टम के अंदर। कोलेजियम की फंक्शनिंग हैज़ बीन क्रिटिसाइज। अब देखिए ये कोलेजियम की जो फंक्शनिंग है ये कहते हुए कि एक अपने आप में ओपेक है, यानी कि अपारदर्शी है कि आप इसमें देख नहीं सकते, तो इस वजह से इसको हमेशा क्रिटिसाइज़ किया जाता है, यानी कि इसके ऊपर आलोचना की जाती है इसकी। Its resolutions and recommendations are hosted on the Supreme Court website. तो इसके जो रिकमेंडेशंस हैं, रिजोल्यूशन हैं, सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे आती हैं। हाउएवर जो नेचर है डेलिब्रेशन का और क्या कोई इंटरनल डिफरेंसेस थे ओपिनियन के, ये लोगों के बारे में, लोगों को इसके बारे में नहीं पता चल पाता। किसी मान लेते कोई पर्टिकुलर कैंडिडेट है तो उस कैंडिडेट को ही हम क्यों अपॉइंट कर रहे हैं, उस दूसरे कैंडिडेट को क्यों अपॉइंट नहीं किया, क्या इसमें डिस्क्वालिफाई, क्या डिमेरिट्स थी, क्या मेरिट्स थी, ये सब चीज़ें नहीं चल पा, पता चल पाती। बस इतना चल पाता है पता कि किस पर्सन को अपॉइंट कर रहे हैं, किसको नहीं अपॉइंट कर रहे हैं। It functions mainly through the system of adopting resolutions और उसको यूनियन लॉ मिनिस्ट्री को भेज देता है। अगर कोई प्रपोजल है जज को अपॉइंट करने का, वो रिकंसिडरेशन के लिए अपॉइंट किया जाता है, रिटर्न कर दिया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा, तो कोलेजियम या तो उसको ड्रॉप कर सकती है कि ठीक है अगर आप इस पर्सन को अपॉइंट नहीं कर रहे तो उसको छोड़ भी सकती है या उसको दोबारा कह सकती है। और अगर कोलेजियम रिआइटरेट करती है तो अब सरकार के ऊपर बाइंडिंग हो जाता है कि भाई अगर किसी पर्सन का नाम दोबारा सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कहा गया है कि नहीं इस पर्सन को आप अपॉइंट कीजिए, तो उस पर्सन को अपॉइंट करना ही पड़ेगा। यूनियन लॉ मिनिस्टर ने आस्क किया है सीजीआई को to name his successor. By convention अगर हम देखें तो एक रिकमेंडेशन जो है सक्सेसर के लिए वो कोलेजियम से, से ही होती है। और एक बार यहाँ भी आपको ध्यान रखना है, कन्वेंशन के रूप में ये कहा जा रहा है, यानी एक प्रथा चलती आ रही है कि अगर एक बार रिकमेंड कर दिया सीजीआई ने अपने ऑफिस में आने का लिए दूसरे पर्सन का नाम, तो अब वो कोलेजियम सिस्टम में बैठकर कोलेजियम के डिसीजंस नहीं लेगा। मान लेते हैं अगर मैं सीजीआई हूँ और मैं अपने सक्सेसर को सक्सेसर का नाम कह देता हूँ कि अब मेरे पास ये सीजीआई बनेंगे और एक बार मैं सरकार को नाम भेज देता हूँ तो अब मैं कोलेजियम के अंदर नहीं बैठूंगा। There is no law or rule that says collegium should have dysfunctional. तो अब ऐसा कोई भी कानून या कोई भी रूल नहीं है जो ये कहे कि कोलेजियम सिस्टम डिसफंक्शनल है during the last month of CJI tenure, but it is observed as a matter of convention. यानी कि ऐसा नहीं होता कि जो कोलेजियम है वो आखिरी समय पर डिसफंक्शनल हो जाता है जब कोई सीजीआई ऑफिस छोड़कर जा रहा होता है आखिरी महीने में। लेकिन बात यह है कि ऐसा कहीं पे लिखा हुआ नहीं है, बस ये कन्वेंशन होगी, ये प्रथा होगी है कि बाद में जब उसने एक बार अपना नाम दूसरे सीजीआई का नाम घोषित कर दिया है किसी सीजीआई ने, प्रेजेंट सीजीआई ने, तो अब वो, जैसे फॉर एग्जांपल इस तरह से मान के चलिए, जैसे जस्टिस यू यू ललित थे, तो जस्टिस यू यू ललित ने जब अपना सीनियर जस्टिस जो इस टाइम पे डी वाई चंद्रचूड़ बने हैं तो उनका नाम सजेस्ट किया, तो जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ का नाम घोषित होने के बाद जस्टिस यू यू ललित ने कोलेजियम में बैठना बंद कर दिया था। नेक्स्ट आता है जी एस थ्री से न्यूज़ आ रही है, बायोडाइवर्सिटी से न्यूज़ है, इन्वायरमेंट इकोलॉजी से न्यूज़ है कि छः वेराइटीज़ हैं नीला कुरिंजी फ्लावर्स की, वो वेस्टर्न घाट्स में आइडेंटिफाई की गई हैं। नीला कुरिंजी फ्लावर्स वो फ्लावर्स हैं, वो फूल हैं जो बारह साल में कुंभ मेले की तरह एक बार उगते हैं। जिस तरह से कुंभ मेला बारह साल में एक बार होता है किसी भी शहर में, जो चार शहर हैं प्रमुख कुंभ मेले के, उसी प्रकार से नीला कुरिंजी फ्लावर्स भी बारह साल में एक बार होते हैं। तो नीला कुरिंजी जो है कालीपारा हिल्स में हो रहे हैं, इडुक्की केरला में। Flowers are on the bloom now belong to the straw, क्या नाम है, स्ट्रोबिलंथिस कुंथियाना वेराइटी के हैं। और इसके साथ साथ जो टाइप्स है कुरिंजा फ्लावर्स के that have been identified from the hill ranges include कौन कौन से हैं, एक तो ये स्ट्रोबिलेंथिस एनामलाई का है, यानी कि अनामलाई हिल्स पे, स्ट्रोबिलेंथिस हीनियस है, फिर ये पोलिनियंसिस है और ये नियोस्पर है। जो इराविकुलम नेशनल पार्क है वो सबसे बड़ी सेंचुरी है जहाँ पे आपको नीला कुरिंजी फ्लावर्स देखने के लिए मिलेंगे। आइसोलेटेड फ्लावरिंग्स हो रही हैं, अलग अलग जगहों पे कुछ कुछ पैचेस में आपको नीला कुरुंजी फ्लावर्स देखने के लिए मिल रहे हैं और बहुत सारे लोग उनको देखने के लिए जा रहे हैं। भद्रकाली शोला है, पुथुमाला, ये सब कहाँ पे है, इराविकुलम नेशनल पार्क के अंदर है। तो इराविकुलम नेशनल पार्क कहाँ पे है, ये केरला में है, ये आपको ध्यान रखना है, सीधे सीधे सवाल इससे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट आता है पांच गवर्नमेंट के स्टाफर्स जो हैं उनको एंटी नेशनल एक्टिविटी के लिए नौकरी से निकाल दिया गया है, सैक कर दिया गया है जम्मू कश्मीर में। तो आर्टिकल 311, ये इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है इस न्यूज़ के अंदर, इंपॉर्टेंट चीज़ है आर्टिकल 311। तो आर्टिकल 311 जो है वो कहता है कि कोई भी ट्रायल या इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत नहीं है अगर ये एक रिपोर्ट दाखिल कर दी गई है सिक्योरिटी एजेंसी के द्वारा कि कोई पर्सन एंटी नेशनल एक्टिविटी कर रहा है, तो आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है।
नेक्स्ट आता है भारतीय मजदूर संघ एफिलिएशन चाहता है आईटीयूसी के साथ, जबकि दो भारतीय और जो ट्रेड यूनियंस हैं वो इसका अपोज कर रही हैं। तो भारतीय मजदूर संघ जो कि अपना एक ट्रेड यूनियन है जिसको आरएसएस सपोर्ट करता है, उसको अपोजिशन मिल रहा है दो भारतीय यूनियन से। एक का नाम है आईएनटीयूसी यानी कि Indian Indian National Trade Union Congress जो कि कांग्रेस की है, और एक है हिंद मजदूर सभा जो कि सोशलिस्ट लोगों की है। तो इन्होंने मना किया है भारतीय मजदूर संघ को कि आप मेंबर मत बनो इंटरनेशनल ट्रेड यूनियन कॉन्फेडरेशन के आईटीयूसी के, चाहे आईएनटीयूसी हो चाहे एचएमएस हो। Besides the self employed women association सेवा और जो कॉन्फेडरेशन है फ्री ट्रेड यूनियन की सीएफटीयूआई, ये एफिलिएट है आईटीयूसी के, यानी कि ये लोग तो मेंबर हैं ऑलरेडी, लेकिन भारतीय मजदूर संघ को कह रहे हैं आप मत बनो। सपोर्ट जो आईटीयूसी का is crucial for any union. अब देखिए आईटीयूसी का सपोर्ट होना किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। To be elected to the workers representatives in the governing body of ILO. तो आईएलओ की जो गवर्निंग बॉडी है वहाँ पर नियुक्त होने के लिए आईटीयूसी का सपोर्ट होना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट जो वर्ल्ड कांग्रेस होने जा रही है आईटीयूसी की, वो मेलबर्न में होगी सत्रह NOVEMBER से बाईस NOVEMBER के बीच में। नेक्स्ट आता है कि centre considering Sri Lanka proposal to translocate gaurs. अब देखिए सेंटर जो है यानी कि यूनियन गवर्नमेंट जो है भारत की, वो इस प्रपोजल पे विचार कर रही है कि जो गौर्स हैं, यानी कि जो एक गौर आप कह सकते हैं एक बाइसन के रूप में होता है, एक बहुत बड़ा गैंडे बैल के रूप में होता है एक जानवर, कि उसको श्रीलंका में आ, क्या करा जाए, श्रीलंका को ट्रांसलोकेट किया जाए, श्रीलंका में भेजा जाए। जिस तरह से हमने नामीबिया से चीता हमारे यहाँ आए हैं, इसी तरह से वो जो बाइसन हैं उनको हम लेके कहाँ जाएँ, उनको लेके श्रीलंका जाएँ। तो इंडियन गवर्नमेंट कंसिडर कर रही है एक proposal from Colombo to export a number of gaurs या Indian bison to Sri Lanka to revive the population of gauras that have been extinct in the island. यानी कि ये कहा जा रहा था कि इनकी पॉपुलेशन ख़त्म हो गई थी, लुप्त हो गई थी सत्रहवीं शताब्दी में श्रीलंका में से। अगर प्रोजेक्ट को क्लियर कर दिया गया है तो ये पहली बार ऐसा एग्रीमेंट होगा भारत और श्रीलंका के बीच में कि एक ग्लोबल ट्रेंड हो जाएगा अब कि वाइल्ड लाइफ या जूलॉजिकल डिप्लोमेसी का। जिस तरह से नामीबिया से चीता आए हैं, अब भारत से श्रीलंका में कोई जानवर जा रहे हैं, तो अब क्या हो रहा है, यानी कि जूलॉजिकल डिप्लोमेसी होने जा रही है, यानी कि दो देशों के संबंध इस चीज़ पर निर्धारित किए जाएंगे कि क्या दोनों देश आपस में एक दूसरे के यहाँ जो जानवर हैं, एनिमल्स हैं, उनको ट्रांसलोकेट कर रहे हैं। Suggestion for the proposal came from Sri Lankan conservationist Rohan Pethiyagoda. तो यानी कि वहाँ पे एक पर्सन है, उनका ये सजेशन रहा है, जिनको लिनियन मेडल भी मिला है 2022 का, एक तरह से नोबेल प्राइज़ है जूलॉजी के लिए, आप ये मान सकते हैं। नेक्स्ट आता है इसरो की एल एम वी थ्री ने लॉन्च किया है छत्तीस वन वेब सैटेलाइट्स तेईस अक्टूबर को। तो इसरो का हैवीएस्ट रॉकेट है एल वी एम थ्री, इसने ब्रिटिश स्टार्टअप है वन वेब, उसकी छत्तीस ब्रॉडबैंड सैटेलाइट को लॉन्च किया है आंध्र प्रदेश के श्री हरिकोटा से।
कि ये लॉन्चर की एंट्री हो गई है ग्लोबल कमर्शियल लॉन्च में। एल एम वी थ्री जो है इसको पहले G S L V mark three कहा जाता था, अब इसको एल वी एम या एल वी एम थ्री कहा जाने लगा है। तो आप ये ध्यान रखिए कि पहले जो G S L V mark three था अब उसको एल वी एम थ्री कहने लगे हैं। कुछ फैक्ट्स देख लीजिए तो प्रसन्ना बी वराले ने चीफ जस्टिस ऑफ कर्नाटका की शपथ ली है। दिहिंग पटकई नेशनल पार्क कहाँ पे है? ये असम में है। Rajiv Gandhi rural Olympic games कहाँ हो रहे हैं? पहली बात तो ये राजस्थान में हो रहे हैं और 16 से 19 अक्टूबर के बीच में। फिर rural women warming up for Chhattisgarhiya Olympics. अब देखिए गाँव की जो महिलाएं हैं छत्तीसगढ़िया ओलंपिक्स हो रही हैं, यानी छत्तीसगढ़ में कुछ ओलंपिक्स गेम्स हो रहे हैं जिससे कि महिलाओं को उसमें प्रोत्साहन मिल सके। इस list of games has 14 categories. तो ट्रेडिशनल स्पोर्ट्स में यानी कि जो पारंपरिक खेल हैं जो राज्य के अंदर होते हैं, जो वे लोग खेलते हैं छत्तीसगढ़ में, तो 14 गेम्स हैं जो वहाँ पे होंगे। और वी जी सोमनी जो हैं इस टाइम पे डी सी जी आई हैं, drugs controller general of India हैं। तो इसी के साथ ही करंट अफेयर्स कंप्लीट होते हैं गाइस। कोई भी आपका डाउट आता है, सेशन आता है, फीडबैक है, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। जो Uttarakhand के अंदर वैकेंसी निकली है उसका जो फ्री बैच है, जो प्रिपरेशन के लिए बैच है, वो लॉन्च होने जा रहा है, तो आप उसको ज्वाइन जरूर कर सकते हैं। उसको ज्वाइन करने के लिए seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट बैच शुरू होने जा रहा है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं।